ब्रिंधावन ब्रिंधावन भगवान स़ी किसन और रादा की लीलाओं का इस्थान है तो चलिए मैं आज आपको ब्रिंधावन की कुछ जलक दिखाता हूँ और यहां के पेकर्मा मार के धर्सन कराता हूँ मानता है कि रात के समय निधीवन में किसना जी और राधा जी और गोपियों के साथ में रास लीला करते हैं तो चलिए मैं आज आपके लिए फुल वीडियो लेके आया हूं ब्रिंदावन के पेकर्मा मारक का जिसमें आपको पता चल जाएगा कि पेकर्मा मारक में कितना टाइम लगता है सात में मैं आपको आज गोरी गोपाल आस्रम लेके चलूँगा जहां पे फिरी में 40,000 लोगों का भंडारा होता है और आज मैं राधा वालब जी के आपको दर्सन भी कराने वाला हूं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं राधा राणी जी का नाम लेके हमने पेकर्मा की यातरा सुरू कर दिये और यह जो पेकर्मा है यह तोटल 14 से 15 किलोमेटर है इससे पहले भी हम कर चुके हैं लेकिन अज मेरे अंदल से भाव आया कि मैं फिर से एक्रमा करूं और इस पैकर्मा में में वीडियो बनाऊ raise आप-लोगों से इस्वोर्ड कर सब्सक्राइब करते हैं तो रास्ते में सभी हत्गन यहां पर भंडारा भी करते हैं यह देखो आपको यहां पर भंडारा भी मिल जाएगा खाने के लिए जो की पूड़ी और सब्ची यह देखो अगर आप आते हैं तो यहां पर जगा जगा आपको बंडार चलते मिलेगे तो आप भोजन भी कर सकते हैं और अगर आप नहीं करना चाहते तो बिना भोजन करे भी प्यादर कर सकते हैं हमने तो किया नहीं तो चलो चलते हैं करने के प्राचीन मंदिर हैं जैसे आप यहां पर देखेंगे तो यह थो पहुत फुराने जो की मंदिर आये रहा है होगा कितना पुराना मंदिर है और यहां पर फूजा थोड़े लोग करते हैं बाकि सामने सेहकरा माल कुछ कि आप लोग देख सकते हैं यह मंदिर पूरा तोड़ दिया था उधर का फीच का थोड़ा यूपर तोड़ पाए थे पाकि इसको ऐसे चोड़ दिया गया इसको शरकान ने आगे आगे बिलकुल ले यहां से आपको स्री मांके भीहर जी का टिंपल फूड़ी दूर मिलेगा मैंने बोला था अगर आप प्यकरमार करते हैं तो इसमें आप सभी मंदर के दरसन कर सकते हैं तो चलिए अब मैं आपको दस्न कराता हूं यम्ना मैया के यह देखिए यह है यम्ना मैया यहीं पे रहता था यम्ना मैया में किसी को गुष्णे ने दियता था और उसके बाद हमारे प्रभू स्री किसन ने उसका धार किया था बांकि अभी पानी बहुत साफ हा रहा है जो को बोट भी चलती है अगर अंदर जाओगे उसका अलग यहां पे आपको चार्ज देना पड कि अभी हमने यातरा साथे पांच बजे अपनी शुरू की थी लगो छे बजने जा रहा है तो यह है कुछ इमना मैया आप भी दर्सन कर लो तो अगर आप प्रेकरवां की मार्ग में आते हैं तो आप चारा खरीद के गाई माता को खिला सकते हैं और कुछ आपकुन कमा सकते हैं यह देखो यहां पर लोग चारा किंद रहे हैं और मां गाई को खिला रहे हैं यह तो यहां तक तो आटो से आप पैकरमा कर सकते हैं लेकिन इसके आगे थोड़ा सा रास्ता लागों दो से तेन किलिमेटर आपको पैदल ही जाना पड़ेगा यह दिबहाँ है लोग पैकरमा मर्क करते हैं यहां से आप देख सकते हैं कि si Amina मैय ने आपना परभाद दिखा दिया इसके आगे आप तकरड़ी से नहीं जा सकते पैदल ही जा सकते हैं अभी मैं दिखाऊंगा आपको पुराने भाहि मकान बने हुए है और मंदर बने हुए है देखो तोड़ा गया है आगे मंदर भी तोड़ा गया है अभी जो जल इस तरह है वो यहां का बहुत बढ़ा हुआ है जब इमना में घट जाती है तो यहां से आना जाना देखो वहता है लेकिन अभी कोई ज्यादा आ जा नहीं रहा है बाकी यह रास्ता है यह देखो यह रास्ता है पेकर्मा मार का पैदल बाला यह भी है इस तरह से कुछ है ओ भाई कितना सा पानी है यह देखो इसी आज भी पानी निकला जा रहा है पीने वाला बिल्कुल मीठा पानी निकलता है इसमें यह देखो भाई कितना सुन्दर न जा रहा है यह देखो रादे रादे जी पानी मीठा निकलता है पीने के लिए इसमें अच्छा जी देखो कितना पुराना कुवा है और सबी लोग इसी तका इसी का पानी निकाल के पीते हैं अब भी ये दुख हो गाई और ये है कुछ मकान यहां के पुराने देखो बंदर बैठे हैं वहाँ बंदावन पेकरमा मार्ग में आपका स्वागत है ये देखो बाई टटिया आश्रम पाने गाम अटल्ला चुंगी ये है पेकरमा मार्ग यहां पे घूम रहे हैं बंदर कि अधर कि तुलसी माला डोण रहे हो वह भी पेवर ओरिजिनल तो आज मैं आपको बिंदावन में एक असे जोपप पे लाया हूं जहां पर आपको पेवर बिलकर ओर जिल यहां पे तुलसी माला मिल जाएगी रादे विया आपके यहां पेवर पूरी तुलसी मिलती है ना तो आपको बदादों अगर आपको पेवस दोलसी चाहिए तो भाई यहां से कंठी माला और पेवस तुरसी मिल जाएगी बांकि अभी हमने इतना यहां से लिया है जाप करने के लिए यहां आप ओलाइन भी मंगा सकते हैं और यहां की जो लोकेशन पड़ती है यह है हमारे अ सबसे तो यहां पर यहां पर कभी भी मिले सकते non-lain सबस्क्रासी तो सब्सक्राइब कर सकते हैं यह अभी मैं he निन्हा बन में और आज मुझे अधुडên चार्जी तरशक और ने को वाय मिले चलो अभी आपको नस में नाथ करा दे रधे राधे घुरूजी कि लग्त देंड़क रहा है कि zones हिर दे वन उसर तो चेस्ट डिश्ट इसे झाल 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 यह देखो देखो भाई ब्रिंदावन की जो गाय है न वो बिलकुल अलग हैं यहां के जो होटल वाले हैं वो भी बिलकुल अलग हैं होटल वाले ने रोटी दे दी अब यह गाय फिर से हट जाएगी और एगर वोटल वाला रोटी नहीं देता ना तो भाई काई हट्टी नहीं यहां की गायों की यहीं खोवी है प्रादे रादे रादे चलिए दर्सन कर लिए अब चलते हैं बाहर राधा राने के दर्सन कर लिए अब चलते हैं जो कि श्री राधा बल्लव जी के दर्सन करने के लिए वो यहां से लगर सम्तिंग एक से डेर किलोमेटर हैं अबुँए जाएंगे करेंगे जाके बहूति मन भरके तो यह राधा बल्लब जी का दर्वार और Yogy जो सजाया गया वो बहुती प्यारा सजाया गया और यहां पर जाड़ा भीड़ भी नहीं है चलो पहले तो आप राधा बल्लब जी के दर्सुन कर लीजिए आज मेरा पेकरबानी पूरी हो गई और राधा जी के दर्सुन भी हो गए तो चलिए अभी यह को रह् progress in ability यह मेरा भी मेरा अब्धरř, और अभी हम चलते हैं यहां से से चीडर आजिए, आज साम के लिए यही प्र स्कृद्ध。 और इंड नुल मेरा और लिए आजिए का लीए अगाय माफिकी नीवर उसके दर्सुन ह धेर राधे?